नमस्कार, मैं हूं कपिल और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS। स्वागत है आपका इस खास प्रोग्राम में जिसका नाम है सियासी संग्राम और यहां पर हम चर्चा करेंगे jyotiraditya scindia के बारे में और मध्य प्रदेश की राजनीति के बारे में, क्योंकि kamalnath की अगर बात करी जाए तो लगातार जो है सिंधिया पर निशाना साध रहे हैं और अगर निशाने की बात करी जाए जिस तरीके से जुबानी जंग चल रही है तो ये जायज भी है, क्योंकि सिंधिया ने कांग्रेस की सरकार गिराई थी। ये वक्त, ये बात अगर की जाए तो भले ही थोड़ी पुरानी हो गई हो, लेकिन जख्म जो है वो कांग्रेस के अभी भी जो है वो हरे हैं। और आपको ये भी बताते चले कि चुनाव में ज्यादा वक्त नहीं रह गया है, लगभग 9 राज्यों में विधानसभा के चुनाव होने हैं, 3 राज्यों में चुनाव हो चुके हैं जिसमें 2 में जो है वो बाजी बीजेपी मार चुकी है। तो क्या माना जाए कि सिंधिया जो है उनकी बदौलत बीजेपी मध्य प्रदेश की राजनीति में एक नया कीर्तिमान स्थापित कर सकती है, यानी कि एक बार और सरकार बना सकती है। तो इसी को लेकर जो है वो हम चर्चा करेंगे। लेकिन इसी बीच एक बड़ा फैक्टर सामने आता है जो शिवराज सिंह चौहान हैं, क्योंकि भले ही वो गहलोत की तरह ये ना कहते हुए नजर आते हों कि मैं अगर गद्दी छोड़ दूंगा तो मेरे शरीर को जो है वो जंग लग जाएगी, लेकिन ये भी माना जा सकता है कि जो इतने साल तक मुख्यमंत्री रहा हो वो राजनीति में इस बड़ी कुर्सी को बड़ी आसानी से छोड़ देगा। ऐसा क्या पॉसिबल हो सकता है? क्या मोदी शाह जो है वो जिस तरीके से कह रहे हैं कि मुख्यमंत्री जब वो बदलते हैं राज्य में तो बड़ी जीत हासिल होती है। गुजरात में आप देखिए कि मुख्यमंत्री पद का चेहरा कोई और था, यानी कि चुनाव से पहले और फिर जो है वो बदल दिया जाता है, एक बड़ा जो चुनावी कह लीजिए कि जीत है वो हासिल होती है। और ऐसा ही कुछ तमाम राज्यों में देखने को मिलेगा। इस तरह का दावा जो है वो सूत्र भी कर रहे हैं और बीजेपी भी करती हुई नजर आ रही है। तो एक सबसे बड़ा सवाल यही रहेगा अबरार कि हम ये देख रहे हैं कि बीजेपी ने एक नया ट्रेंड शुरू किया है, तो इसको अगर देखें तो सीधे तौर पर सिंधिया की बड़ी जीत नजर आ रही है और ये जीत मुख्यमंत्री पद की दावेदारी को लेकर तो है ही। आपका क्या कहना है?
देखिए, jyotiraditya scindia, जाहिर सी बात है कि कांग्रेस पार्टी में रहते हुए जिस तरीके से पार्टी को उनको काफ़ी ज़्यादा लाभ मिला है, खासतौर से अगर देखा जाए तो बीते विधानसभा चुनाव में जिस तरीके से कांग्रेस पार्टी की जीत हुई उसके पीछे एक बड़ा कारण जो है jyotiraditya scindia ही माने जाते हैं। लेकिन उसके बाद कांग्रेस पार्टी की कमी कहिए या फिर kamalnath की जिद के मुख्यमंत्री के रूप में kamalnath को जिम्मेदारी मिली और jyotiraditya scindia खुद को ठगा हुआ महसूस किए, तो ये सारी चीज़ें ऐसी घटनाएं जो है वो घटी, जिसके बाद सिंधिया बीजेपी में गए। और बीजेपी भी ये बात बखूबी जानती है कि एक युवा चेहरे के रूप में उनके लिए jyotiraditya scindia कितनी ज़्यादा अहमियत रखते हैं और यही वजह है कि पार्टी में शामिल होने के बाद से ही लगातार उन्हें जो है सम्मान दिया जा रहा है, मान दिया जा रहा है, केंद्रीय उड्डयन मंत्रालय सौंप दिया गया। तो ये एक बड़ी अहम जिम्मेदारी मानी जा रही है। अब ऐसे में जिस तरीके से वो पार्टी के साथ निष्ठा से जुड़े हुए हैं, लगातार उनके तमाम फैसले देखने को मिलते हैं। तो ये तमाम ऐसी चीज़ें हैं जिसको लेकर के इस तरीके की बातें जो की जा रही है कि मुख्यमंत्री के रूप में उन्हें आगे किया जा सकता है, तो ज़ाहिर सी बात है कि बीजेपी जिस तरीके से आखिर समय पर फैसले लेने के लिए जानी जाती है और उससे भी बड़ी बात यह है कि बीजेपी में इस तरीके का विरोधाभास नहीं है जो हमें कांग्रेस पार्टी में देखने को मिलती है, क्योंकि कांग्रेस पार्टी में तमाम नेता आपस में गुटबाजी के तौर पर बटे हुए, लेकिन बीजेपी इन तमाम चीज़ों से फिलहाल मुक्त नजर आती है। और यही वजह है कि अगर वो फैसला ले भी तो जाहिर सी बात है कि शिवराज सिंह चौहान या फिर और नेताओं की बगावत का कोई डर बीजेपी को फिलहाल नहीं नजर आता है।
तो आपको क्या लगता है कि जिस तरीके से राज्यों में मुख्यमंत्री बदलने का ट्रेंड जो है वो बीजेपी ने शुरू किया है कि नया जो है वो मुख्यमंत्री अगर दावेदारी के तौर पर पेश करेगा चुनाव में तो आसानी से जीत जाएगा, बीजेपी मान भी रही है और ये होता हुआ भी नजर आ रहा है। तो आपको लगता है कि शिवराज सिंह चौहान को हटाकर अगर सिंधिया को दावेदारी दी जाती है तो क्या मध्य प्रदेश में जीत आसानी से मिल पाएगी?
देखिए बिल्कुल ये स्थिति बन सकती है, क्योंकि अभी भी आप सोचिए कि जो शिवराज सिंह चौहान मुख्यमंत्री बने बैठे हैं तो उसके पीछे jyotiraditya scindia एक बड़ा फैक्टर है, क्योंकि जितने विधायकों के साथ उन्होंने बगावत की थी और उन्हीं विधायकों की वजह से जो बहुमत का एक आंकड़ा है वो बीजेपी को प्राप्त हुआ और तब सत्ता का गठन हुआ। तो ये बात मान के चलनी चाहिए कि अभी जो शिवराज सिंह चौहान मुख्यमंत्री बने बैठे हैं वो jyotiraditya scindia की बदौलत है, क्योंकि विधायकों का समर्थन उनके साथ था और इस वजह से बहुमत के आंकड़े को पार पाने में जो है बीजेपी सफल हुई। तो अब अगर बीजेपी इन तमाम बातों को ध्यान में रखती है और इस लिहाज से अगर सोचती है कि jyotiraditya scindia को अगर नाराज़ किया गया, अगर उन्हें नज़रअंदाज किया गया, तो जाहिर सी बात है कि बीजेपी को चुनाव में जो है नुकसान उठाने पड़ सकते हैं, क्योंकि अगर वो नाराज़ होंगे तो जाहिर सी बात है कि विधायक भी उनके साथ जो है पार्टी के खिलाफ चले जाएंगे और इस तरीके से बीजेपी सत्ता से बेदखल भी हो सकती है।
एक बड़ा सवाल ये भी है कि कांग्रेस की अगर बात करी जाए तो kamalnath जिस तरीके से आक्रामक रणनीति के साथ पिछले कुछ महीनों से दिखाई दे रहे थे, फिलहाल की अगर बात करी जाए तो उनका भी जोश कहीं ना कहीं ठंडा होता हुआ नजर आ रहा है। चुनाव है इस साल और चुनाव से पहले आप देखिए कि ना ही कोई पोस्टर बैनर नजर आ रहे हैं या फिर अगर लड़ाई की बात करी जाए तो ये मुद्दों की लड़ाई से ज्यादा जो है वो Twitter वॉर नजर आ रही है। तो ऐसे में जब कहीं ना कहीं बीजेपी सत्ता में है, मोदी लहर भले ही ना हो, लेकिन अभी भी जो बीजेपी का दबदबा है वो हमने तीन राज्यों में से दो में जीतने के बाद देख लिया है। तो आपको क्या लगता है कि कांग्रेस जो है वो यहाँ पर बड़ा खेला करती हुई नजर आएगी या फिर जो ट्रेंड जिस तरीके से पूरे भारत में चल रहा है वही नजर आएगा?
देखिए कांग्रेस पार्टी के पास कोई उस तरीके का चेहरा मध्य प्रदेश में फ़िलहाल तो नहीं है, लेकिन हो सकता है कि भारत जोड़ो यात्रा को लेकर के जिस तरीके की बातें की जा रही थी, अगर उसका ज़रा सा भी दमखम नज़र आता है तो सीटों के लिहाज से कहीं ना कहीं इजाफा ज़रूर देखने को मिलेगा। लेकिन फ़िलहाल कांग्रेस पार्टी के लिए कोई बड़ी उम्मीद मध्य प्रदेश में इस वक्त तक नज़र नहीं आती। हालांकि बीजेपी के तरफ से जो तमाम कार्य किए जाने थे, योजनाओं को लेकर के जो तमाम सियासी वादे किए गए थे, उन तमाम वादों पर फिलहाल बीजेपी भी खड़ी नहीं उतरती है। तो ये तमाम ऐसी चीज़ें जिसको लेकर के अगर कांग्रेस पार्टी जो है विपक्ष के तौर पर अपनी तमाम जिम्मेदारियों को बखूबी ढंग से निभाती है तो जनता का मिजाज अगर पलटेगा तो जाहिर सी बात है कि कांग्रेस पार्टी को इसका सियासी रूप में फ़ायदा मिल सकता है। लेकिन ये भी इतना संभवता नज़र नहीं आ रहा है क्योंकि कांग्रेस के पास चेहरे के रूप में कोई बड़ा चेहरा इस वक्त नज़र नहीं आता है, kamalnath दिग्विजय सिंह जैसे चेहरों को अगर छोड़ दे तो।
बिल्कुल, kamalnath और दिग्विजय को छोड़ दे तो कांग्रेस का दूसरा कोई चेहरा मध्य प्रदेश में नजर नहीं आता है। और ये भी कहीं ना कहीं सवाल खड़ा होता है कि मध्य प्रदेश की सियासत में अब ना सिर्फ अरविंद केजरीवाल आने वाले वक्त में नजर आ सकते हैं, बल्कि समाजवादी पार्टी भी कूद चुकी है। तो क्या ऐसे में माना जाए कि भले ही समाजवादी पार्टी को बड़े वोट ना हासिल हो, लेकिन क्या इन दोनों पार्टियों का गठबंधन या फिर ऐसी कोई चीज नजर आएगी? सपा और कांग्रेस की बात कर रहा हूं।
देखिए, ये सारी गठबंधन की जहाँ तक बात है तो ये तभी जो है एक तरीके से सफल हो पाएगी जब सीटों के लिहाज से जो है सरकार गठन का तमाम फार्मूला जो फिट होता नजर आएगा, तभी जाकर के अखिलेश यादव जो है कांग्रेस के साथ गठबंधन करने को तैयार होंगे। क्योंकि फिलहाल इस समय देखा जाए तो अखिलेश यादव के जो तेवर है वो बिल्कुल भी कांग्रेस के पक्ष में नजर नहीं आते हैं। तो इस लिहाज से अगर कहा जाए तो जो है ये बिल्कुल जो संभवता नज़र नहीं आता है ये सारा बात, ये सारी चीज़ें। लेकिन ये बात तय है कि अगर सरकार फॉर्मेशन को लेकर के अगर इस तरीके की स्थिति बनती है तो ज़रूर जो है एक मत होकर के अखिलेश यादव और कांग्रेस पार्टी एक साथ आने को तैयार हो जाएंगे।
बिल्कुल, लेकिन हमने हाल ही में देखा था कि कांग्रेस की अगर बात करी जाए तो लगातार जो है वो आ, सिर्फ हमने ट्वीट के जरिए वॉर नहीं देखी, बल्कि जो जुबानी जंग है वो भी नजर आ रही थी और सिंधिया कोई तोप नहीं है, इस तरह की बातें भी नजर आई। तो एक छोटा सा मैं आपसे सवाल यही करना चाहूंगा और अपनी जो खास डिबेट है इसको खत्म करूंगा कि आने वाले चुनाव में आपको क्या लगता है कि सिंधिया की बदौलत बीजेपी जीत पाएगी या नहीं?
देखिए, सिंधिया की बदौलत बीजेपी जीत पाएगी या नहीं जीत पाएगी वो तो तय होगा जब उन्हें वाकई क्या बीजेपी सीएम फेस के तौर पर आगे करती है। बाकी अगर पार्टी में रहते हुए देखा जाए तो इसका फायदा बीजेपी को ज़रूर मिलेगा।
बिल्कुल, तो बीजेपी को सिंधिया का फायदा जरूर मिलेगा और kamalnath कोई फायदा नहीं मिलेगा, इसीलिए ये जो जुबानी जंग है वो नजर आ रही है, सिंधिया कोई तोप नहीं। अब तोप साबित होंगे सिंधिया या नहीं ये जनता बताएगी और आप भी बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में अपनी राय प्रतिक्रिया के जरिए। देखते रहिए NEXT9NEWS। सियासी संग्राम में इतना ही, नमस्कार।